हलो फ्रेंड्स वेलकम टू मांसीज केचिन और आज मैं बनाने जा रही हूं बेक पटैटो पफ जिसे मैं मल्टी ग्रेन आटे के साथ बनाऊंगी और बेक करूंगी तो सबसे पहले मैं इसकी फिलिंग बना रही हूं जिसके लिए मैंने पहले से ही पैन को गराम हुने रख द जीरा साबु धनिया और थोड़ी सी हम इसमें राई एट करेंगे और इसको अच्छे से बुनने देंगे थोड़ी देर जब राई भुन जाएगी तो इसमें हम थोड़ा सा कटा हुआ लहसन एट करेंगे आप चाहें तो थोड़ा सा अध्रग भी यूज कर सकते हैं कटा कर एक दो मενट के लिए करेंगे और दो मिनट बुनने देंगे वडिया देंगे अब मैं। एक दो मिनट बास अब मैं ऐसमें त जाफ॥ी अ शावाइलम प्रत्क्रावाद उपके अंहीं मिक्स करेंगे इसकी सीजनिंग स्टार्ट करते हैं जिसके लिए मैंने नमक एस पर टेस्ट लाल मिर्च धनिया पाउडर गरब मसाला पाउडर थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर और यहां मैंने थोड़ा से डिफ्रेंट फ्लेवर देने के लिए एक छोटा चम्मच पावभाजी मसाला एड़ किया है यह कम्प्लीटली ऑप्शनल है आप चाहें तो इसे एड़ करें इसे अच्छे से मिक्स करना है हाई फ्लेम पर ही एक दो मिनट के लिए एक दो मिनट बार मैं इसमें दो चम्मच पानी एड़ कर रही हूं क्योंकि मिक्स्चर अमारा बहुत ज्यादा ड्राइ हो गया है इससे इसमें थोड़ा सा मौश्चर आ जाएगा अच्छे से इसको भूनेंगे और अब मैं लास्ट में फ्रेश कॉरियोंडर इसमें एड़ करके इसको अच्छे से मिक्स करूंगी हमारी फिलिंग बनके तयार है अब मैं गैस को बंद कर दूंगी और एक इसे बाउल में ट्रांसफर करके ठंडा होने दूंगी यहां मैंने एक सिंपल डू प्रेपेर किया है जो से मैंने मल्टी ग्रेन आटे के साथ प्रेपेर किया है आपको एक कप मल्टी ग्रेन आटा लेना है उसमें एक छोटा चम्मच एक्टिवीस का डालना है एक छोटा चम्मच नमक और एक छोटा चम्मच चीनी का डालके गु यह मार्किट में एजली अविलेबल है लेकिन इन में बहुत ज्यादा बटर होता है और आज में एक हैल्दी डिश बना रही हूं इसलिए मैं यहां पेस्टे शीट का यूज ना करके सिंपल वीट फ्लार का यूज किया है जिससे हमारा और ज्यादा हैल्दी हो जाएगा अब मैं इसको पीजा कटर की हैल्प से चकोर पीसिज में कट कर रही हूं क्योंकि मुझे पफ बनाने है यह हमारा मिक्षर पहले ही ठंड़ हो गया है अब मैं इसको इस पर रखूंगी आप चाहें तो यहाँ अनियन का पनीर का किसी का भी मिक्षर यूज कर सकते हैं और इसको पहले एजिस को आपस में चिपकाना है और फिर साइट से अच्छे से चिपका देना है हाथ से प्रैस करते हुए सब तरफ से इसको चिपका देना है मैं यहाँ इसको आज बेक करूंगी आप चाहें तो आप डीप फ्राइ भी कर सकते हैं इसी तरीके से अब मैं दूसरा पफ भी बना लूँगी अब मैं इसको 180 डिग्री सेंटीग्रेट पे 25 से 30 मिनट के लिए बेक करूंगी थर्टी मिनट में हमारे पटैटो पफ बनके तयार हैं अब मैं इसकी प्रेटिंग स्टार्ट करती हूं बेक्ड पटैटो पफ जो कि हमने मल्टी ग्रेन वीट फ्लार से बनाए हैं बनके तयार हैं इसको टमैटो सॉस और घरी चटनी के साथ आप सर्फ करें वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप चाहें तो इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं फेस्बुक और वाटसैप पर थैंक यू सो मच फॉर वोचिंग